नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Bollywood News Network में, जहां हम लाते हैं आपके लिए सबसे ताज़ा और धमाकेदार Bollywood अपडेट्स। आज हम बात करेंगे एक ऐसी फिल्म के बारे में जिसने बॉक्स ऑफिस पर सुनामी ला दी है। जी हां, हम बात कर रहे हैं Stree2 की। दोस्तों, Stree2 फीट ने बॉक्स ऑफिस पर सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। राजकुमार राव, ShraddhaKapoor, अभिषेक बनर्जी, पंकज त्रिपाठी और अपारशक्ति खुराना जैसे स्टार्स से सजी इस HorrorComedy का ड्रीम रन जल्द ही खत्म होता नजर नहीं आ रहा है। फिल्म ने अपने डर और हंसी के सफर को एक बार फिर रहस्यमयी मोड़ पर खत्म किया है और दर्शकों को अब अगले ट्विस्ट का इंतजार है। इस फिल्म के लेखक NirenBhatt ने ShraddhaKapoor के अनाम किरदार की पहचान का संकेत दिया है। फिल्म में विक्की राजकुमार राव को उसके नाम का पता चल गया है, लेकिन दर्शकों को इस रहस्य का खुलासा होने के लिए थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। हालांकि चिंता की कोई बात नहीं है, क्योंकि NirenBhatt ने पुष्टि की है कि ShraddhaKapoor के किरदार को Stree2 फीट और आने वाली Sequel और SpinOff फिल्मों में और भी गहराई से दिखाया जाएगा। NirenBhatt ने एक विशेष साक्षात्कार में कहा, हाँ, हम स्त्री की बेटी के रूप में ShraddhaKapoor की कहानी को तलाशेंगे और इसीलिए हमने उसका नाम उजागर नहीं किया। हम काफी आगे की योजना बना रहे हैं, लेकिन अभी मैं यह नहीं बता सकता कि मैडॉक फिल्म्स में क्या पक रहा है। दोस्तों, इससे साफ है कि मैडॉक फिल्म्स के पास हमारे लिए कुछ बड़ा प्लान है। नीरेन ने यह भी कहा कि वह स्त्री, भेड़िया और मुंजा जैसे किरदारों की कहानियों को विस्तार देने की सोच रहे हैं। अब बात करते हैं Stree2 फीट के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की। दोस्तों, फिल्म ने दुनिया भर में अब तक 401 करोड़ रुपए का बिजनेस कर लिया है। पहले हफ्ते में ही HorrorComedy ने दो सौ उनहत्तर करोड़ रुपए की कमाई की। बुधवार के दिन फिल्म का कलेक्शन 20.4 करोड़ रुपए रहा। फिल्म की इस अपार सफलता के पीछे कहानी, निर्देशन और बेहतरीन एक्टिंग का बड़ा हाथ है। खासकर ShraddhaKapoor के रहस्यमयी किरदार ने दर्शकों को बांधे रखा है। तो दोस्तों, क्या आप भी स्त्री के अगले पार्ट का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं? और किस तरह से ShraddhaKapoor के किरदार की कहानी आगे बढ़ेगी, ये देखना बेहद दिलचस्प होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना न भूलें। और हाँ, हमारे चैनल Bollywood News Network को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको Bollywood की हर ताज़ा खबर सबसे पहले मिले। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।